1796 की बात है एक अंग्रेज साइंटिस्ट है एडवर्ड जेलर उन्होंने देखा कि जो दूज दोने वाले लोग हैं उनको गाय के थनों में कुछ इनफेक्शन होता है उससे उंगलियों में छोटे-छोटे पस्चूल्स बन जाते हैं पस्ट के दाने बन जाते हैं तो इसके लेटिन में बोलते हैं वेका और इस बीमारी को जो से की कौवपॉक्स बोलते हैं इस बीमारी का नाम लेटिन में है वेक्सीनिया और क्योंकि गायों से लिया गया तो इसका मतलब बहता है वेक्सीनेशन तो अगर इनफेक्शन के मैटेरियल को किसी दूसे स्वस्ट और उसके अंदर इस रिजिस्टेंस की वरसे उसे वह बिमारी ने होती है। बाद में उन्होंने यह भी देखा कि यह जो कव पॉक्स है बहुत सिमलर है स्मॉल पॉक्स के और इस तरह से पहले स्मॉल पॉक्स के वैक्सिनेशन की खोई जोई है। अगर दुनिया में किसी एक आदमी का नाम ले जिसने दुनिया में सबसे जाने बचाई हो तो यह वही एड़वर्ड जेनल है। जिनके वैक्सिनेशन की इस खोच ही वैसे आज बहुत सारे वैक्सिन्स हैं। लाखों करोडों बच्चों की जाने बच्ती हैं क्योंकि हम बच्पन में ही वैक्सिनेशन करेते हैं जो खतरनाग विमारी होती है। और कोरोना के काल में हमने दिखा किस दर से वैक्सिनेशन की वैसे इस बीमारी से लड़ने मदद में लिए। तो दुनिया के सबसे बड़ी खोजों में से एक और अगर आप मुझसे पूछेंगे कि किसी एक साइंटिस्ट का नाम लीचे जिसने की सबसे बड़ी खोज की हूँ तो मैं नाम नुगा एडवर्ट जैनर का है जिन्होंने वेक्सिनेशन की खोज की हूँ वेका बलते हैं काउगो लेटिर में और इसकी वज़स इसका नाम पड़ा वेक्सिनेशन